तो कैसे हैं आप सब मैं हो सुनील एंड आप दिख रहे हमार चैनल क्लाशिंग विच सुनील तो यह आज क्यूडियो में मैं आप तुम लोगों को बताने वाला हूँ पबजी मॉबाइल में एक न्यू वैपन इंट्रड्यूस के जाने वाल है न्यू एसौल ड्राइफल तो यार काफी टाइम से हम सभी को पता है हम सभी पबजी प्लियर्स हैं तो पबजी और सी उसी दोनों ही हमारे लिए काफी टाइम से हमेशा कुछ नया ट्राइ करने कोशिश करते हैं तो पबजी ने हाल फिला लिए अपने सामने एक एसलार राइफल इंट्रड्यूस की थ कर रहा हूं तो यार तुम लोग देख सकते हो बारेल M762 में वेपन क्लास आपको दिख रही होगी एसल्ट राइफल एमो टाइप इसका जो होगा वोगा 7.62 का जैसे मतलब जो इफेक्टिव फाइरिंग रेंज होगी जो 400 मीटर की होगी तो यार यह फाइरिंग रेंज काफी अची है क्योंकि जो बड़ी बड़ी स्नाइपर होती है जैसे एड़लो एम उनकी होती है 800 मीटर तो मुझे लगता है कि फाइरिंग रेंज है वो बिलकुल सही रेट आफ लेता हूं कि AKM और दोनों में से बैटर कॉन सी एक एम या फिर बैरिल M762 तो यह दोनों में थोड़ी थोड़ी कॉम्प्रोमाइज हम सभी को करना पड़ेगा क्योंकि अगर AKM के स्टैबिलीटी की बात करता हूं तो AKM की स्टैबिलीटी ज्यादा है एंड डेमेज दोनों वोगा आल्मोस्ट सेम होने याल है थोड़ा बहुत उपर नीचे हो सकता है एंड जो साथ में इस पॉइंट में बात करता हूं कि यह बैरिल M762 में रिकमेंड क्यों करता हूं तो यह बैरिल M762 है इसमें एक स्टैबिलीटी है कि जो इसकी फाइरिंग रेट होने वह ज्या जादा राउंड जल्दी ही फायर कर देगी तो जो बुलेट वैलोसिटी है वो भी एकेम की कंपैरीजन में ज्यादा है तो जाहिर सी बात ही जो क्लोज कामबैट होने वाले है उसमें काफी ज्यादा यूजफफुल होने वाली है तो यह गन जो बैरिल M762 है अभी तक इसक कैसी लगे तो यार बस यही थी आज की वीडियो उमीद रपको वीडियो पसंद आई होगी पसंद आई तो वीडियो को लाइक करो अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करो उनको भी पता होना चाहिए कि भाई एस्वाल ट्राइफल इंट्रड्यूस होने अलिए एक और न्यू क्लाइब एक सुनिल